अलो स्लाम अलेकुम जी कि वालेकुम कौन सा बोरें कहां से जी फरमाएं कि आ पूछना चाहते हैं अलतला रहम करें जी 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 और लूज मुशन ना बोछ त्यारा वह थीक लिखें जी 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 ये पांच ऐसे ग्राम पांच एक्सिनल आटी यू या दो दिन ही ठीक हो जबाएं अचा साथ इसका जो पेट लूज है उसके लिए आप दो चीजें ले आएं एक तो इसको साशे मिल जाएंगे डायरोबान डायरोबान साशे ले यह दो साशे एक लेटर पानी में आदा लेटर पानी में दो साशे वो डालने और दो साशे यह ओर रस के बलके एक ही ला लें एक साशे और दो साशे शुरू में आप डैरोबान ले लें ठीक है वो इसको पिला दें और आठ गेंडे बाद दुबारा से पिलाना है और साथ एक और ठीका भी देता हूं और अगर बहुत लूज है एनकेओर 20% बास एनकेओर 20% वह भी एनकेओर 20% के भी तीन दिन ये दोनों चीज़ें करें इन्शालह ताला बेहतरीन हो जाएगा बुखार भी उतर जाएगा और सारी इसका लूज मोशन ठीक हो जाएगा एनकेओर 20% के बिसमि था ना बुर्णा भी तरा न या थृटा चाहिए ठीक हो जाएगा कि अलो स्लाम अलेकुम जी बिल्कों ठीक हूं कौन सा बोरें कहां से जी फरमाएं किया पूछना चाहते हैं कि मैंने बोचना मेरा बग्रणा दुमार हुआ है काफी अलात अला रहम करें जी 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 और लोज मुशन ना बहुत जारा वो ठीक अले उसके वज़ना वो कुछ पार रहा है ना कुछ रहते ना दो तीन दिन नो गया है दो रहते हिए अच्छा अलात रहम करेगा लिखें है उसको एक तो एकसीनल आ टी यू हाँ है एकसिनल आ टी यू स क और टी यू हस्टए में और टी यू हाँ हझे यह पांच से ग्राम फांच सीची के अग़ने यह तीन दिन लगाने हैं यह तेम दिन इंजेक्शन लगाने हैं आएक्सिनल आर्टी यू या दो दिन ही लगाएं ठीक हो देगा अच्छा साथ इसका जो पेट लूज है उसके लिए आप दो चीजें ले आएं एक तो इसको साशे मिल जाएंगे डाइरो बान डाइरो बान साशे ले आएं ये दो साश साशे एक लेटर पानी में आदा लेटर पानी लेजाता लेटर पानी में दो साशे वो Taxes actual और यह ओर आस aligned छेज शुरू में आप डैरोबान ले लें ठीक है वो इसको पिला दें और आठ गेंडे बाद दुबारा से पिलाना है और साथ एक और ठीका भी देता हूं और अगर बहुत लूज है एनक्योर 20% बास एनक्योर 20% वो भी एनक्योर 20% के भी तीन दिन ये दोनों चीज़ें करें इन्शाला ताला बेहतरीन हो जाएगा बुखार भी उतर जाएगा और सारी इसका लूज मोशन ठीक हो जाएगा एनक्योर 20% ठीक हो जाएगा अगर ग्रैम का इखताम इस खादीस मुबारिक पर कर रहा हूँ حضرت جرائر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نماز قائم کرنے زکاة ادا کرنے اور ہر مسلمان کے ساتھ خیر خواہی کرنے پر بیعت کی میں بخاری اور مسلم سے کوٹ کر رہا ہوں دعاؤں میں یاد رکھیں فی ایمان اللہ پاکستان ہندوستان اور بنگلہ دیش سے کالز جمعہ کے سوا روزانہ صبح گیارہ سے دوپہر ایک بجے تک لی جائیں گی اور یورپ اور بیرون ممالک سے کالز شام چار بجے سے پانچ بجے تک لی جائیں گی ان اوقات پر 0333-5121-879 پر ڈاکٹر اشرف صاحبزادہ سے رابطہ کریں شکریہ پروگرام کا اختتام اس حدیث مبارک پر کر رہا ہوں حضرت جرائر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نماز قائم کرنے زکاة ادا کرنے اور ہر مسلمان کے ساتھ خیر خواہی کرنے پر بیعت کی میں بخاری اور مسلم سے کوٹ کر رہا ہوں دعاؤں میں یاد رکھیں فی ایمان اللہ پاکستان ہندوستان اور بنگلہ دیش سے کالز جمعہ کے سوا روزانہ صبح گیارہ سے دوپہر ایک بجے تک لی جائیں گی اور یورپ اور بیرون ممالک سے کالز شام چار بجے سے پانچ بجے تک لی جائیں گی ان اوقات پر 0333 5121879 پر ڈاکٹر اشرف صاحبزادہ سے رابطہ کریں شکریہ موسیقی موسیقی